जय हिंद एवरीवन, हरे कृष्ण, राधे राधे सभी को। कैसे हो आप सब लोग? आई होप बहुत अच्छे होंगे। सो, आज इस वीडियो के द्वारा हम एक छोटी सी बात डिस्कस करना चाहते हैं जिसको आप बचपन से पढ़ते ही आ रहे हो, that is the process called as catalysis. पर मैम वीडियो स्टार्ट करने से पहले हमें एक बात तो बता दो, आज अचानक से इस कैटालिसिस प्रोसेस की कैसे याद आ गई? क्या रिलेशन है इसका कोई nda एग्जामिनेशन के साथ? प्लीज़ ज़रा डिस्कस कर सकते हो? बिल्कुल करेंगे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग एक काम कर दीजिए, सेशन को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और यदि चैनल पे नए हो चैनल को फटाफट से सब्सक्राइब कर लीजिए। अब बात करते हैं मैम ये जो कैटालिसिस प्रोसेस है, क्या मतलब है इस प्रोसेस का? बेटे ये कोई भी डिफिकल्ट प्रोसेस नहीं है, बहुत ही फायदेमंद प्रोसेस है। दैट इज, इस प्रोसेस की हेल्प से आप क्या करते हो, किसी भी केमिकल रिएक्शन की जो है स्पीड को इंक्रीज कर देते हो by adding a simple substance जिसका नाम है कैटलिस्ट। कैटलिस्ट क्या करता है, खुद तो रिएक्शन में पार्टिसिपेट बिल्कुल नहीं करता है, बट हाँ रिएक्शन की स्पीड को एनहांस जरूर कर देता है। सो मैम ये बात हमें पता थी, आप क्यों बता रहे हो आज अचानक से? तो बिल्कुल रुको रुको बताते हैं। आप लोगों को पता है कि आप लोग भी क्या कर रहे हो, nda की प्रिपरेशन। पर क्या आपको पता है कि nda की प्रिपरेशन में साइंस का रोल कुछ कैटलिस्ट की तरह नहीं है? आंसर है हाँ जी बिल्कुल। nda के एग्जामिनेशन को लेकर के सबके मन में एक प्रॉब्लम रहती है, मैम MATHS इतना टफ आ जाता है, मैम ENGLISH इतना टफ आ जाता है, मैम जीएस का पोर्शन समझ में नहीं आता, क्या करें और क्या छोड़े, मैम करंट अफेयर्स कर गए तो बल्ले बल्ले, नहीं तो बिल्कुल ख़त्म केस है। तो मैम इन सब में ऐसी क्या चीज़ है जो हमारे रैंक को जो है बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से बूस्ट कर सकती है, प्लस वो आसान भी है, उसका नाम है साइंस। आप लोगों को पता है साइंस बिल्कुल बेसिक लेवल की आती है आपकी एग्जामिनेशन के अंदर। दैट इज आपको साइंस के पहली बात अच्छे खासे क्वेश्चन देखने को मिलते हैं, दैट इज 50 क्वेश्चंस। और यही नहीं, ये ऐसा सब्जेक्ट है जिसको आप नाइन टेंथ में बहुत बढ़िया तरीके से फुल सीजीपीए लेकर के पार करके आए हो। अब इसकी हल्की सी ब्रशिंग अगर आप कर लोगे तो आपकी जो रैंक है वो जबरदस्त तरीके से बढ़ जाएगी, बूस्ट हो जाएगी। तो मैम ब्रशिंग अप अगर हमको करनी है, चाहे वो फिजिक्स है, चाहे वो केमिस्ट्री है, चाहे वो बायोलॉजी है, मैम कहाँ से करें? कुछ दिक्कत नहीं है आपको। फिजिक्स के लिए आपको पता है आपके पास क्वीन है, physics queen, that is Kanika ma'am. Kanika ma'am को फॉलो कीजिए, उनके जो, अ, वीडियोस हैं उनको आप देखिए, आपको सभी वीडियोस इस चैनल पे जो है मिल जाएगी विद प्लेलिस्ट विद ऑर्डर।
उसके अलावा बात करूं अगर केमिस्ट्री की, तो केमिस्ट्री आप मुझसे पढ़ सकते हैं और बायो आपको जो है सनी सर कवर कर ही देते हैं, ठीक है। तो जस्ट इनकी हल्की फुल्की ब्रशिंग से आपको मैं आज ये बात लिख कर दे सकती हूँ, I can bet upon this कि आप 50 में से 48 क्वेश्चन कहीं नहीं छोड़ के आने वाले, सिंपल ब्रशिंग करके, और आपकी साइंस जो है वो ज़रूर एक कैटलिस्ट की तरह एक्ट करेगी। आप नोट डाउन कर लीजिएगा, आपका रैंक भी बूस्ट होगा, आप मेरिट में भी आगे बढ़ जाओगे। सो आई होप आपको ये सेशन बेनिफिशियल लगा है। बेनिफिशियल लगा है तो कमेंट करके ज़रूर बताएं, और ऐसी ही कुछ इंपॉर्टेंट जानकारी यदि आप चाहते हैं तो ज़रूर कमेंट करके बताएं। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए जय हिंद।